गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में लोथल लोथल नामक नगर के बारे में पढ़ेंगे। तो जो लोथल नामक नगर है यह सिंधु घाटी सभ्यता का एक महत्वपूर्ण नगर है और सिंधु घाटी सभ्यता के और भी कई नगर हैं उनके बारे में हमने पढ़ा है। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हुदड़ो, कालीबंगा, इन सब के बारे में हमने पढ़ लिया है। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनके बारे में आप पहले वाले वीडियोज़ में देखिएगा। यहाँ पर हम लोथल के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा लोथल, तो जो लोथल है यह नगर सिंधु सभ्यता का मुख्य बंदरगाह था। यह नगर गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के तट पर स्थित था। इस स्थल की खोज डॉक्टर एस. आर.राव ने उन्नीस सौ चौवन में की थी। डॉक्टर एस. आर.राव हैं, इनका पूरा नाम है शिकारीपुर रंगनाथ राव, ठीक है ना। और ये जो लोथल है यह है पश्चिमी एशिया से व्यापार करने का प्रमुख बंदरगाह था, ठीक है। अब देखिएगा जो लोथल है इसके बारे में दो महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं जो एग्जाम में कई बार पूछ लेते हैं। वो देखिएगा क्या है कि एक तो जो लोथल है यह है एक ही प्राचीर से इसके दोनों टीले घिरे हुए थे, ठीक है ना। वैसे देखें तो जो अन्य नगर हैं सिंधु घाटी सभ्यता के, उनके जो दुर्ग हैं उनमें से जो दो भाग थे दुर्गों के, उनमें से एक एक टीला था उसको तो दुर्ग कहा जाता था, एक को कहा जाता था नगर। और जो दुर्ग होता था वह प्राचीर से घिरा हुआ होता था, वह दुर्गीकृत होता था और ये पश्चिमी टीला होता था। ये जो दुर्गीकृत होता था वह कौन सा टीला होता था? पश्चिमी टीला होता था। लेकिन जो लोथल है इसमें जो दो टीले मिले हुए मिले हैं वो दोनों क्या है, एक ही प्राचीर से घिरे हुए मिले हैं। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भाई सिंधु घाटी सभ्यता का ऐसा स्थल जो जिसके दोनों टीले एक ही प्राचीर से घिरे हुए हैं वो कौन सा है? वो है लोथल। और एक विशेषता यह है लोथल की कि जो यहाँ के जो मकानों के जो दरवाजे हैं वो सड़क की तरफ खुल खुले हुए हैं, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता में जो और भी जो हमें मकानों के जो दरवाजे मिले हैं वो सड़क की तरफ ना खुलकर पीछे की तरफ अर्थात गलियों की तरफ खुलते थे। ठीक है, ऐसे साक्ष्य हमें मिले हैं, लेकिन जो लोथल है उसमें जो दरवाजे मिले हैं वो सड़क की तरफ खुले हैं। तो ये दो महत्वपूर्ण विशेषताएं आपको ध्यान में रखनी है। अब चलिए, लोथल से प्राप्त अवशेषों में महत्वपूर्ण अवशेष कौन से हैं? तो यहाँ से फारस की खाड़ी के प्रकार की एक मुहर मिली है। यहाँ से प्राप्त कुछ मुहरों पर कपड़े के छाप के चिन्ह भी प्राप्त हुए हैं। यहाँ से भी धातु कर्मियों, सीप, आभूषण बनाने वालों तथा मनका बनाने वालों की दुकानें भी प्राप्त हुई हैं। चावल की खेती का जो प्राचीनतम साक्ष्य वह लोथल से ही मिला है। इस स्थल के अलावा एक और ऐसा स्थल जहाँ से साक्ष्य, चावल के साक्ष्य मिले वो है रंगपुर। तो रंगपुर और लोथल से चावल के साक्ष्य मिले हैं। सबसे प्राचीनतम जो चावल का साक्ष्य वह कहाँ से मिला है? लोथल से मिला है। उत्खननों में लोथल की जो नगर योजना तथा अन्य भौतिक वस्तुएं प्राप्त हुई हैं उनसे लोथल लघु हड़प्पा या मोहनजोदड़ो नगर जैसा प्रतीत होता है। फारस की मुद्रा तथा पक्के रंग में रंगे हुए पात्रों की प्राप्ति से लगता है कि लोथल हड़प्पा सभ्यता का सामुद्रिक गतिविधियों का प्रमुख केंद्र था। भारतीय पुरातत्व विभाग द्वारा किए गए उत्खनन में यहाँ से चबूतरा, रक्षा भित्ति, सड़कों, भवनों, नालियों तथा ईंटों के अवशेष प्राप्त होते हैं। इनसे पता चलता है कि यहाँ के निवासी बाढ़ से अपनी रक्षा के लिए ऊंचे टीलों पर बस्तियां बनाते थे। भवनों से स्नानगृह तथा नालियों के भी अवशेष मिलते हैं। ठीक है ना। और जहाजों की गोदी, जिसको Dock-Yard भी कहा गया है, वो कहाँ से मिली है? लोथल से मिली है। इससे इस नगर का व्यापारिक महत्व का पता चलता है। और यहाँ से जो समुद्री व्यापार है वह जहाजों द्वारा किया जाता था। लोथल की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि पक्की ईंटों का बना हुआ एक घेरा है, जिसे राव ने जहाजों की गोदी कहा है। यह विश्व का प्राचीनतम ज्ञात बंदरगाह था। यहाँ मिस्र तथा मेसोपोटामिया से व्यापारिक जहाज आते जाते थे तथा लोथल का मोहनजोदड़ो से घनिष्ठ संबंध भी था। सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह है लोथल था। यह बंदरगाह सुमेरियन सभ्यता के साथ व्यापार करने के लिए काम आता था। सिंधु सभ्यता की व्यापारिक गतिविधियों का केंद्र तथा आर्थिक राजधानी लोथल था। एक ही कब्र में दो लोगों के शव के पाए जाने से यहाँ युगल शवाधान की रीति की पुष्टि होती है। यहाँ से अग्निवेदियों के साक्ष्य भी मिले हैं। यहाँ से एक तराजू भी मिला है। लोथल से एक ऐसा शव प्राप्त हुआ है जो कब्र करवट लिए हुए लिटाया गया है। शव का सिर पूर्व तथा पैर पश्चिम दिशा में है।
लोथल से घोड़े की मृण मूर्तियां भी प्राप्त हुई हैं। चावल तथा बाजरे का साक्ष्य, फारस की मुहर, तीन युगल समाधियां, बंदरगाह, घोड़े की मृण मूर्तियां, उपकरण, बाट तथा माप और पत्थर के उपकरण आदि लोथल से प्राप्त हुए हैं। लोथल से समकालीन सभ्यता के पांच स्तर पाए गए हैं। यहाँ पर दो भिन्न भिन्न टीले नहीं मिले हैं, बल्कि पूरी बस्ती एक ही दीवार से घिरी थी। जो हमने स्टार्टिंग में आपको बताया कि भाई जो दो अलग अलग टीले और भी अन्य नगरों में भी मिले हैं, इसमें भी दो टीले मिले हैं, लेकिन वो दोनों टीले एक ही प्राचीर से घिरे हुए हैं, जबकि अन्य जो नगरों के टीले हैं उनमें जो दुर्ग है वह अलग दीवार से घिरा हुआ है, ठीक है ना। मोहनजोदड़ो की तरह लोथल का भी अर्थ है मुर्दों का टीला, अर्थात मृतकों का टीला। लोथल नगर के महत्वपूर्ण तथ्य देखिएगा। लोथल में गढ़ी और नगर दोनों एक ही रक्षा प्राचीर से घिरे हैं। अन्य अवशेषों में जैसे धान अर्थात चावल, फारस की मुहरों एवं घोड़ों की लघु मृण मूर्तियों के अवशेष प्राप्त हुए। हम बार बार आपको बता रहे हैं, इसको आप अच्छे से पढ़िएगा। इसके अलावा अन्य अवशेषों में लोथल से प्राप्त एक मर्द भांड पर एक विशेष चित्र उकेरा गया है, जिस पर एक कौवा तथा एक लोमड़ी उत्कीर्ण है। इससे इसका साम्य पंचतंत्र की कथा चालाक लोमड़ी से किया गया है। यहाँ से उत्तर अवस्था की एक अग्निवेदी मिली है। नाव के आकार की दो मुहरें तथा लकड़ी का अन्नागार मिला है। अन्न पीसने की चक्की, हाथी दांत तथा हाथ हाथी दांत का जो पैमाना है वो मिला है। यहाँ से एक छोटा सा दिशा मापक यंत्र भी मिला है। तांबे का पक्षी, बैल, खरगोश व कुत्ते की आकृतियां भी यहाँ से मिली हैं। और इनमें से जो तांबे का कुत्ता है वो बहुत ही प्रमुख है। यहाँ बटन के आकार की एक मुद्रा मिली है। लोथल से मेसोपोटामिया मूल की तीन बेलनाकार मुहरें मिली हैं। आटा पीसने के दो पार्ट मिले हैं जो पूरे सिंधु सभ्यता का एकमात्र उदाहरण है। तो आटा पीसने के दो पार्ट कहाँ से मिले हैं? लोथल से मिले हैं। बंदरगाह लोथल की महत्वपूर्ण उपलब्धियों में से एक है। इस बंदरगाह पर मिस्र तथा मेसोपोटामिया से जहाज आते जाते थे। इसके उत्तर में 12 मीटर चौड़ा एक प्रवेश द्वार निर्मित था, जिससे होकर जहाज आते जाते थे और दक्षिण दीवार में अतिरिक्त जल के लिए निकास द्वार था। लोथल नगर के उत्तर में एक बाजार और दक्षिण में एक औद्योगिक क्षेत्र था। मनके बनाने वालों, तांबे तथा सोने का काम करने वाले शिल्पियों की उद्योगशालाएं भी यहाँ से मिली हैं। यहाँ से एक घर के सोने के दाने, घर से सोने के दाने, सेलखड़ी की चार मुहरें, सीप एवं तांबे की बनी चूड़ियाँ और बहुत ही ढंग से रंगा हुआ एक मिट्टी का जार मिला है। लोथल से शंख के कार्य करने वाले दस्तकारों और ताम्रकर्मियों के कारखाने भी मिले हैं। लोथल तथा चन्हूदड़ों से मनके बनाने का कार, कारखाना भी प्राप्त हुआ है।
तो मनके बनाने का कारखाना लोथल और चन्हुदड़ो से प्राप्त हुआ है। लोथल नगर क्षेत्र के बाहरी उत्तरी पश्चिमी किनारे पर समाधि क्षेत्र का, जहां से 20 समाधियां मिली हैं। यहाँ की सर्वाधिक प्रसिद्ध उपलब्धि हड़प्पाकालीन बंदरगाह के अलावा विशिष्ट मृदभांड, उपकरण, मुहरें, बाट तथा माप एवं पाषाण उपकरण हैं। यहाँ तीन युग्मित समाधि के भी उदाहरण मिले हैं। स्त्री पुरुष समाधान के साक्ष्य भी लोथल से प्राप्त हुए हैं, जिससे सती प्रथा का पता भी चलता है कि भाई इन साक्ष्यों के आधार पर हम कह सकते हैं कि लोथल में सती प्रथा का प्रचलन था। लोथल की अधिकांश कब्रों में कंकाल के सिर उत्तर की ओर और पैर दक्षिण की ओर थे। केवल अपवाद स्वरूप एक कंकाल की दिशा पूर्व पश्चिम की ओर भी मिली है। एक प्राचीन कुआं और एक भंडार गृह के अवशेष भी लोथल से मिले हैं। लोथल शहर दो हिस्सों में बटा हुआ था। ऊपरी हिस्सा अपर टाउन और निचला हिस्सा लोअर टाउन कहलाता था। यहाँ मिलने वाले ईंट की दीवारों के अवशेष चौड़ी सड़कों, नालियों और और स्नानागारों की ओर इंगित करते हैं। एक ऐसा स्थान भी दिखाई देता है लोथल से जो मनके बनाने वाली फैक्ट्री की तरह लगता है, अर्थात मनके बनाने का कारखाना। हड़प्पा समुद्री व्यापार का प्रमुख केंद्र था लोथल। तो सिंधु घाटी सभ्यता का या फिर हड़प्पा सभ्यता का जो समुद्री व्यापार का प्रमुख केंद्र था वह लोथल था। यहाँ पर अर्धकीमती रत्नों, टेराकोटा, सोने आदि से बने मनके मोती सुमेर, बहरीन और ईरान जैसे क्षेत्रों में भी लोकप्रिय थे, अर्थात इन मनकों का विदेशों में व्यापार था। अब देखिएगा, हमने लोथल के बारे में पढ़ा। अभी कई बातें ऐसी है जो बार बार परीक्षा में पूछी जाती हैं, वो देखिएगा। लोथल में बने मकानों के दरवाजे सड़क की तरफ खुलते थे, ठीक है ना, मैंने पहले भी आपको बताया ये। चावल तथा बाजार तथा बाजरा के साग से सबसे पहले लोथल से मिले हैं। और लोथल यह संदर्भ सभ्यता का महत्वपूर्ण व्यापारिक नगर था। चालाक लोमड़ी की और प्यासा कौवा की कहानी चित्रात्मक रूप में मिली है, लिखित रूप में नहीं मिली है, और यदि मिलती तो भी हम उनको नहीं पढ़ पाते क्योंकि वो लिपि ऐसी है। तो ये दोनों कहानियाँ वो चित्रात्मक रूप में मिली हैं और इन कहानियों को बीबी लाल ने पंचतंत्र की कहानी कहा है। आटा पीसने की चक्की जो हम पहले भी बता चुके हैं आपको, और चक्की के दो पार्ट कहाँ से मिले हैं, लोथल से। फारस की मुद्रा मिली है और इस मुद्रा पर दो मुंह वाले राक्षस का चित्र मिला है, ठीक है ना, जिससे हम पता लगाते हैं कि भाई ये फारस की मुद्रा थी।
बेलनाकार मुहर प्राप्त हुई है। लोथल से विश्व का सबसे प्राचीन बंदरगाह मिला है। यहाँ से जहाजों से व्यापार होता था। सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा निर्माण कार्य लोथल के बंदरगाह का निर्माण कार्य था। बत्तख के सबसे अधिक चित्र लोथल से मिले हैं। यहाँ से हवन कुंड, अग्निवेदिकाएं, शल्य चिकित्सा पद्धति के प्रमाण और मम्मी का उदाहरण भी मिला है। हाथी दांत का पैमाना कहाँ से मिला है? लोथल से। दिशा सूचक यंत्र लोथल से। युग्म समाधि लोथल से। और पूर्वी टीला के उत्तर में 20 समाधान वाला एक कब्रिस्तान मिला है। इनमें से तीन युगल समाधि हैं। इससे हम लोग ये अनुमान लगा सकते हैं कि लोथल में सती प्रथा प्रचलित थी। सैंधवकालीन सबसे उत्कृष्ट जल निकासी की व्यवस्था लोथल की जल निकासी की व्यवस्था थी। क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे उत्कृष्ट जल निकासी कौन से नगर की थी? वो है लोथल। लोथल की देवी का नाम सिकोत्री देवी था और यह समुद्र देवी थी। यहाँ से घोड़े की मृणमूर्ति के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं और एक यहाँ से चार नावों के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। अब देखिएगा लोथल का जो शाब्दिक अर्थ हमने आपको बताया था मृतकों का टीला, और लोथल के उपनाम क्या क्या हैं। एक तो लोथल को लघु हड़प्पा भी कह सकते हैं और एक लघु मोहनजोदड़ो। तो लोथल के जो उपनाम है वो आप याद रखिएगा, लघु हड़प्पा और लघु मोहनजोदड़ो। तो धन्यवाद छात्रों, हमारा ये वीडियो आपने अंत तक देखा इसके लिए। और आपको सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में और भी नई जानकारी प्राप्त करनी हो तो हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।